Welcome student, chapter 6, seeds becomes plants, बीज से पौधा बनना, जिसमें हम आज 36 पेज नंबर पे देखिए नेम ऑफ द प्लांट। आपको प्लांट्स के नेम दिए गए हैं और आपको क्या बताना है, part of plant from which it grown. आपको बताना है कि वह किस पार्ट से बना है। जैसे बात करते हैं पोटैटो की, तो पोटैटो बना होता है स्टेम से। मनी मनी प्लांट तो वो भी स्टेम का होता है बना हुआ। मिंट प्लांट रूट से मिलकर बना होता है। Rose stem, jasmine stem, bryophyllum leaves. तो फर्स्ट क्वेश्चन है explore and answer the following questions. How is grafting done? Grafting क्या है? तो देखिए ग्राफ्टिंग एक ऐसा मतलब टेक्नीशियन है जिसमें हम प्लांट को पहले तो कट किया जाता है। प्लांट कटिंग के बाद मतलब प्लांट को जब काटते हैं तो उस प्लांट पर अनदर प्लांट को रखा जाता है और इसमें जो उनकी टिश्यूज़ होती है वो धीरे धीरे ग्रो करने लगती है और इससे हम एक नया न्यू प्लांट का निर्माण करते हैं। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कमल बांधना। हिंदी में बोलते हैं कमल बांधना और इंग्लिश में बोलते हैं हाउ इज़ ग्राफ्टिंग, यानी ग्राफ्टिंग बोलते हैं। तो देखिए इसमें हम लिखेंगे grafting is a technician that joins two plants into one. In the general a wood is create on one of the plant and the other is increase into that wood, so each plant's tissues can grow together, जिससे वह ऊतक ग्रो करने लगती है। Next question number second, write the name of plant which is grow by its leaf. आपको उस प्लांट का नाम बताना है जो लीव्स में होती है। तो देखिए ऊपर आपको इंडेक्स में ही आंसर मिल जाएगा ब्रायोफिलम। तो देखिए नोटबुक में भी ब्रायोफिलम लिखा हुआ है। नेक्स्ट, डिस्पर्सल ऑफ सीड्स, बीजों का फैलाव। ठीक है, पॉइंट क्या है, बीजों का फैलाव। तो देखिए कैसा होता है। Meera saw a fig plant the wall of a temple, तो she thought that who must have grow in this plant. कि मीरा ने देखा कि जो मंदिर की दीवार है वहाँ पे एक पीपल का वृक्ष निकल गया आया है दीवार पे। ठीक है, तो उसने सोचा ये कहाँ से आया है, इसने ये कहाँ से ग्रो किया। तो शी आस्क्ड हर फादर, उसने अपने पापा से पूछा। And we told her dad, और बोला कि the seeds must have reached there through some birds या पिजन। तो उसके पापा ने क्या आंसर दिया कि जो ये शीट्स है इसका पीपल का, वो शायद कहाँ से आया होगा, बर्ड्स या पिगन, मतलब कबूतर या फिर चिड़िया या बर्ड्स के द्वारा पहुंचा होगा। Similarly seeds scatter in different place with the high speed wind. ये जो सीड्स यानी बीज है वो हवा के माध्यम से भी आ सकते हैं, they flow with the water और पानी के माध्यम से भी, और they may stick on the beak of the birds या फिर बर्ड्स की चोंच में भी, and body of the animals या फिर बोल सकते हैं एनिमल यानी जानवरों की बॉडी पर भी चिपक के आ सकते हैं seeds. This phenomenon phenomenon of selecting of seeds is now as the disperse. इसी से ही इस घटना को हम क्या बोलते हैं, फैलाव, मतलब बीजों का फैलाव एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसा हुआ। तो बहुत से रीज़न बताए, पहला कबूतर या बर्ड्स, या बता सकते हैं वाटर के द्वारा, विंड मतलब हवा के द्वारा हो सकता है, और एनिमल्स की बॉडी के साथ चिपक कर भी आ सकते हैं। ठीक है, think and answer the point कि where have you seen plants growing at place other than the ground. कि जो प्लांट्स है वो अदर जगह पे कैसे मतलब ग्रो कर पाते हैं। तो देखिए कहाँ करते हैं, जहाँ पे क्या हो, वहाँ पे plants can grow in water on the wall, मतलब पानी हो, मिट्टी हो, अच्छा पॉट हो, तो अदर डेट द ग्राउंड, जहाँ पे ये सब चीज़ें होती है वहाँ पर ये प्लांट ग्रो करता है। नेक्स्ट है plants from foreign countries. Foreign countries में देखिए क्या होता है कि many people have travel to foreign countries for business proposal. तो ड्यूरिंग दिस ट्रांसिट तो they take many plant on animal from one place to another place. क्या होता है कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बिजनेस के काम के चक्कर में बाहर के देशों में जाना पड़ता है, तो उसमें जो एनिमल्स होते हैं वह भी वन प्लेस से टू प्लेस में जाते हैं, मतलब अनदर प्लेस में जाते हैं। और the plant mention below have come to Indian from other countries, और ये भी अलग-अलग कंट्रीज़ में जाते हैं। कौन? प्लांट भी इसी प्रकार से। तो when people migrate and settle down at other place, the plant, these plants also shift from the one place to another place. तो इसी में यही समझाया गया है कि प्लांट्स है वो वन प्लेस से अनदर प्लेस पे जाते हैं किस माध्यम से, तो हमने ऊपर स्टडी किया अभी तक इस माध्यम से। जैसे आपको बता दिया है बर्ड्स है, कबूतर है, वाटर भी हो सकता है, हवा के द्वारा माध्यम से भी हो सकता है, मतलब बहुत से रीजंस हैं। Go through go through the table give below in which the names of the plants and the place from where they have come is mentioned. आपको पास में एक टेबल दी गई है और उसमें बहुत से प्लांट्स के नेम भी बताए गए हैं और वह कहाँ से आए हुए हैं वो भी बताए गए हैं। तो कल हम उन प्लांट्स की स्टडी करेंगे। तो आज के लिए इतना। तो आपको ये चैप जो 36 पेज नंबर है उसकी रीडिंग घर पे करनी है। आपका होमवर्क ये है कि इसको रीडिंग घर पे करना है।